स्वागत है हम बात कर रहे हैं समाविष की विशे समाविष बड़ा शब्द है लेकिन साधारं तहा ये एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें एक व्यक्ति को उस समय से लेकर जब वे आपकी कलीसिया की विशे में जानते हैं या जब उन्हें निमंतरन मिला इतवार की सभा में आना सभा का अनंद उठाना लोगों की साथ में समपर्क में आना और छोटे जुड़ जाना उस समय से लेकर जब वे आपकी विशे में सुनते हैं जब तक वे आपकी कलीसिया को अपनी कलीसिया ना बना ले तब तक ये है समाविष और ये महतोपूर्ण है ऐसी प्रक्रिया है औ ये बाते मैंने सिखा मैं आपको पताना चाता हूँ क्योंकि हमारी कलीसिया कोवननन्ट लाइफ है और हाली में दो साल पेले हमने स्तापित किया और हम लोग लगातार बढ़ रहे हैं दो भीन जगवपर नोईडा और दिल्ली में और ये हमारे लिए बहुत ही ये मतवपूर्ण बात है कि हम एक अच्छी छाप को छोड़े हर कोई करना चाहता है आप उन लोगों को लूभाना नहीं चाहते है आपकी कलीसिया में लेकिन आप चाहते कि आप जाने की वे क्या मैसूस करते है आप एक अनुभव को प्राप करना चाहते है या उन्होंने अच्छी स्तान में हमारे एक स्तान में और दूसरी जगह हम लग स्कुल में करते हैं तो हमारे पास में दो ऐसी बहुती दिल्चस्प जगह है लेकिन महतवापूर्ण क्या है कि वहापर प्रविश मार गहे है जैसे ही लोग वहां आते है बिलकुल उस फाटक पर ही सिर्फ वहापर सही पता ही नहीं है लेकिन हमने वहापर एक बड़ी स्टैंडी बहार रखा है और एक बड़ी पोस्टर को जो कहता है कि यह हमारी कलीसिया है हमारी कलीसिया का नाम वहाँ है और वहापर कोई जान सके कि हम वहापर है अगर हमारी बात करे तो वहापर प्रविश मार गये एक स्थान पर और जब लोग वहाँ पर चल कर आते हैं हम साइन बोड को रखते हैं जहाँ पर लिखा होता है कि आपका स्वागत है प्लांटर और हमने एक बड़ा सा लकड़ी का एक बक्सा कुछ पहुद है और उसमें स्वागत का चिंध अगर आपके पास में हमारी कली या साफसूत्री है जब आप आते हो या फिर आप बातरूम के लिए जाते हो तब भी गलियार से जाते हो तब या फिर आप जहाँ पर सभा करते हो वही जगा साफसूत्री है और बाकी सब कुछ वो सीडिया और कार्पेट और बाकी सब कुछ बिलकुल भी गंदा सा है ये लगता है कि वे खुँद सफाइब करना नहीं चाहते विचाते है कि अगर आप कर सकते हैं अच्छा है लेकि अधिक तर बातों में हमारी भारती कलीसिया ऐसी नहीं है ये साउध इसिन कलीसिया जहां सब कोई नीचे बैठते है या छोटे हॉल में और लोग ऐसे जिवन शेली के संपर्क में आना चाहते है जिनकी जीवन शेली जादा उची ना हो जो उनसे बड़े हो आप मिरबा समझ रहे वे जाना नहीं चाहेंगे फाइस्टार होटेल में नहीं वे जाना चाहेंगे मंदिर में नहीं धार्मिक स्थान पर जाएंगे और नहीं ऐसी जगह पर मैं इस क्यूश में सोचता हूँ और मुझे लगता है कि ये मतोपुर्ण है कि हम लोग साफ सफाई की और भी ध्यान दे हमारे आसपास में कितिनी जगह उपलब्ध है हर एक आराम देने वाली चीजे वहाँ पर उपलब्ध हो आप उधारन की तोर पर ले सकते हैं वातावरन जब आप कलीसिया में आते हैं तो क्या बहुत जादा गरम या बहुत जादा थंडा है जब आप कलीसिया में आते हो तो क्या महसूस करते हो हमारे लिए हम लोग जूज रहते हैं और अगर बात करें तो ये बहुत जादा गरम था और लोगों के आने से गरम हो जाता था इस आपको इसकी विश्य में सोचने की आउशक्ता है रोशनी की विश्य में कैसा जब आप अपनी कलिस्या में जाते हो क्या वहाँ पर अंधकार छाया रहता है क्या कोई टुबलेट खराब है और वो बराबर रोशनी नहीं देता है क्या ऐसा दिखाई परता है कि इसकी कोई देखभाल नहीं की जाती है हम रोशनी को भी देखते है उस समय से लेकर जब वे किसी कार से या बस से बहार निकलते हैं तब से उस समय तक जब वे अपनी स्थान पर आये हम चाहते हैं कि वे सभी बातों को देखे हम चाहते हैं कि सभी बातों को देखे उसमें उजियाला ही हो, यह उस्षाइत और आननजित करने वाला हो, आननपुर्ण हो तो हम चाहते हैं कि वे फाटक से लेकर स्तान तक का अनुभा प्राप करें जब वे उस फाटक से प्रविश करते हैं उस समय से लेकर जब तक वे स्तान पढ़ना बढ़े उसका अनुभा वो करें एक ऐसा स्तान जहाँ पर वे उसका मुल्य जान सके और वे उस विचार का सम्मान करे जहाँ उन्हे कुछ सिखाया गया हो सब बातों को देखने के परशात में जब वे प्रवेश करते हैं स्वागत और साथ सुत्रापन और बाकी सभी बाते जब उन्हें लगता है कि वे सही जगह पर आए हैं वे सही लोगों से मिलना भी चाहते हैं तो आप सही लोगों को वहाँ पर रखे ऐसे लोग जो मुस्कराते हैं ऐसे लोग जो बहुत अच्छे से स्वागत करते हैं ऐसे लोग नी जो डराते धमकाते हैं या फिर दोश लगा प्रकार के ने लोगों का वहापर स्वागत कर सकें और जब लोग वहापर आते हैं जो पहले कभी कलीसिया ना गए हो या फिर उनका बड़ा अनुभव रहा है यह बहुत ही ज़्यादा महतोंपुन है कि हमारा पहला संपर्ख किसी की साथ हो जो हमारा ध्यान रखता है और ऐस सरहाना करना है अपनी घड़ी की उर्वत देखकर उन्हें ये ना बताए कि वे देवी से पोचे है या उनका स्वागत नहीं है और इसलिए ये बहुत ज़ादा मत्वपुण की सही लोगों को रखे कि वे संपर्क में रहे लोगों को सार्वजनिक तोर पर प्रश्यंसा की जाए अच्छा नहीं लगता लेकिन उनको अकले में अच्छा लगता है उनकी प्रश्यंसा की जाए उन्हें अच्छा लगता है लेकिन खुले में नहीं अकले में तो हम अपनी सभाव में किसी को निराश नहीं करते हैं नए लोगों को खड़ा करके उनका गया जा रहा है यह अच्छा नहीं दिखाए पड़ता हम क्या करने के कुशिश करते हैं लोगों का स्वागत करते हैं खुलेवन से अगर आपने लाइव को देखा है और आप देखेंगी कि मैं पुल्पिट से क्या करता हूँ परन्तु अकेले में हम उनकी सरहना करते हैं आप किसी रिती से हम उनके प्रती चिनता और प्रेम को प्रकट करते हैं और मुझे लगता है कि यह बहुती ज़्यादा महत्वपूर्ण है इसलिए अकेले में उनकी प्रशन सा करें जब नए लोग आपकी कली से हमें आते हैं हमने ये करने का निश्य किया था हमने वहापर कुछ पता नहीं होता है आप नहीं चाओगे कि वे यहाँ वहाँ धुंडे और पुछन पुछते रेकि कहां पर क्या है और यह सच मुछ बहुती दुखद है सभा के पहले जबकि आपको पहले सी देर हो चुकी है क्या में टॉलेट जा सकता हूं वह कहां पर है वहाँ पर चपशiniWow को रखे ताकि लोग जाकर तुरंत में आज सके बातरूम में आईने को रखे ताकि जब लोग जो दूर से आते हैं वे तुरंती अपने से अपको प्रयार करना चाहते हैं क्या वहाँ पहली बार वहाँ पर आ रहे है ताकि भे अच्छा दिखे इख़ा बातरू जहां उने लगे कि उनका कोई महत्वा नहीं क्या आपने मेमानों के लिए अलग सान रखा है क्या आपने सुनिशित किया है कि आप एक प्रक्रिया में से उकर जाए ताकि कुछ स्तान सुरक्षित रखे जाए उन लोगों के लिए जो पहली बार आते हैं या फिर आपके कलीशिया के कुछ लोग नए लोगों को लेकर आते हैं कि आप वे सीधे उस्तान पर उने लेकर जाते हैं जहां पर उनके लिए वो रखी गई है और उनके साथ में बैठे ताकि उनको अकेला में सुसना हो और इसलिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि बैठने के भी सही वेवस्ता हो और एक बात में उसमें जोड़ना चाहता हूँ कि जब आप बैठ कर सभा शुरू होने की प्रतिशा करते हो ये बड़ा अजीब लगता है ठीक है अगर सभा आरम हो चुकी तो कोई बात नहीं है अगर आरम नहीं हुई है थोड़ा आजीब लगता है इसलिए आप ऐसा वातावरन त्यार करे आप वहाँ पर थोड़ा संकीत बजाना शुरू करे अगर वशिप्टिम बजा रही है तो तो कोई बात नहीं लेकिन उस समय में वे ट्यूनिंग ना कर रहे हो और वे वहाँ पर टेस्टिंग और चिलाना और कूदना ये सब बाते ना कर रहे हो वहाँ पर शांती हो और एक अच्छा संकीत चल रहा हो ताकि लोग जब वहाँ पर आए तो तो वे वहाँ पर शांती से बैट सके, जुके, या फिर वहाँ पर अपने सीर को जुका सके, या चूप रहे, या पढ़ने के लिए कुछ दे, कुछ तो भी पढ़ने के लिए दे, शायद कुछ ब्रोशर पढ़ने के दे, हम उन्हें शांत होने की जगा देते हैं, ताकि उन् वो मैसूस ना हो और इसलिए हम लोग संगीत को बजाते हैं और आंत में हम लोग उन्हें connection card को भी देते हैं क्योंकि हम उनकी जानकारी को चाहते हैं हम उनके संपर्क में आना चाहते हैं उनकी जानकारी हासिल करना चाहते हैं लेकिन हम उनको निराश नहीं करना चाहते हैं तो हम उन्हें काट देते हैं हम उन्हें आज़ा दी देते हैं कि वे कुछ भी बातों को चुने जो उन्हें पसंद है और जो भी वह हमें बताना चाहते हैं और शायद जिसमें हमारा पहला प्रभाव कैसे रहा वो भी है या प्र पर 40 सालों से सिफ 40 लोग ही आते हैं, अगर और कोई वहाँ पर नहीं आता है, तो ये अलग बात है, हम उनकी विशे नहीं बोरें, हम लोग ऐसी कलीसिया की विशे में बोर रहें, जो साधानता नए लोगों को बुलाते हैं, जो बढ़ने की कोशिश करते हैं, और वहाँ पर मैंने सफ़ता पाया हैं, इसलिए मैं इसे बता रहा हूँ, क्योंकि ये बहुत ही महतवपूर्ण हैं, होँद सकता है और बाते आपके कलीसिया के लिए महतवपूर्ण हो, लेकिन आपको सोचना होगा कि वह क्या है, प्रेम को डाले, अपने योजनाव को डाले, और तरीके को डाले और आपको परिणा मिलेगा कलीसिया को विहवारी बुद्धी से हम बढ़ाने पाए अपनी कलीसिया को एक ऐसा स्थान बनाए जहाँ पर लोग फिर से आना पसंद करें और फिर वे वहाँ पर उन बातों को वहाँ पर करता हुआ पाएंगे जब दूसरें ने उनके ल को भी दबाईए और जल्दी हम आपके इन बॉक्स में भी आ जाएंगे प्रभु आशिश दे